आप कुछ सामान्य अम्लों जैसे हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, सल्फ्यूरिक अम्ल और नाइट्रिक अम्ल के बारे में अवश्य जानते होंगे। अम्ल स्वाद में खट्टे होते हैं और नीले लिटमस को लाल कर देते हैं। अम्लों की विशिष्ट रासायनिक अभिक्रियाएँ होती हैं, जिन्हें हम यहाँ करके देखेंगे। आज हम हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की जिंक धातु, सोडियम कार्बोनेट और सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ अभिक्रियाओं का अध्ययन करेंगे। इन रासायनिक पदार्थों के अतिरिक्त हमें आसुत जल, ताज़ा बनाया चूने का पानी, dilute HCl, NaOH, phenolphthalein, measuring cylinder, नीले और लाल लिटमस पत्र, एक क्वथन नली, स्पैचुला और एक निकास नली एक छिद्र वाले कॉर्क के साथ लगी हुई की आवश्यकता होगी। आइए अब जिंक धातु के साथ हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की अभिक्रिया करके देखें। इसके लिए हम एक परख नली में जिंक धातु के कुछ दाने डाल देते हैं और इसमें हम ड्रॉपर की सहायता से अम्ल की कुछ बूंदें डालते हैं। हम देखते हैं कि इसमें कुछ बुलबुले के साथ कोई गैस निकल रही है। इस गैस को हम अब हम इस गैस का परीक्षण करते हैं। इसके लिए हम एक नीला लिटमस पत्र की पत्री लेते हैं, इसको थोड़ा गीला करते हैं आसुत जल से और इसको हम ये गीला जो लिटमस पत्र है इसको हम ये जो परखनली जिसमें गैस बन रही है इसके मुंह पर ले जाते हैं। अभी हम इस परखनली के मुंह पर बारी-बारी से गीले लाल और नीले लिटमस पत्र को लाते हैं। पहले हम नीले लिटमस पत्र को लाए, हमने इसके मुंह पर रखा और हमने देखा कि क्या इसके रंग में कोई परिवर्तन होता है। हम देखते हैं कि इसके रंग में कोई परिवर्तन नहीं होता। इसी प्रकार हम लाल लिटमस पत्र को भी इसके मुंह पर लाते हैं और हम देखते हैं कि इसके रंग में कोई परिवर्तन होता है या नहीं। अभी हमने देखा कि लाल लिटमस पत्र के रंग में भी कोई परिवर्तन नहीं हुआ।
इन दोनों परीक्षणों के बाद हम ये निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि जो गैस उत्पन्न हुई है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और जिंक की अभिक्रिया से, उसकी प्रकृति ना तो अम्लीय है और न ही क्षारीय है, और यह गैस हाइड्रोजन गैस बनती है। इस अभिक्रिया को हम अन्य अम्लों जैसे तनु सल्फ्यूरिक अम्ल और जिंक धातु के स्थान पर जैसे लोहा आदि से भी कर सकते हैं और हम पाते हैं कि धातुएँ हाइड्रोजन को अम्लों से विस्थापित कर सकती हैं। इस अभिक्रिया को सामान्य रूप से इस प्रकार लिख सकते हैं, अम्ल जमा धातु से प्राप्त होता है लवण जमा हाइड्रोजन गैस। आइए अब अम्लों की एक और अभिक्रिया देखें। इसके लिए हम एक क्वथन नली लेते हैं और इसमें लगभग एक ग्राम Sodium carbonate हम डाल देते हैं और अभी इसमें हमें HCl add करना है। इसके बाद हम क्वथन नली में निकास नली को लगा देते हैं। चूने का पानी जो हमारे पास है इसको हम एक परख नली में लेते हैं। अभी क्योंकि रिएक्शन बंद हो गया है तो थोड़ा सा हम इसमें Sodium carbonate फिर से डालेंगे। और कुछ अम्ल भी इसमें ऐड करेंगे। जो रिएक्शन हो रहा है उसमें जो गैस बनी है उसको हमने परीक्षण के लिए चूने के पानी से पास किया। ये देखिए गैस इसमें निकल रही है और हम देखते हैं कि चूने का पानी दूधिया हो जाता है। ये देखिए ये चूने का पानी है इसमें, इस परख नली में, और हम देख रहे हैं कि इसमें कुछ दूधिया रंग बनता हुआ नज़र आ रहा है।
तो इस अभिक्रिया में जो गैस बनी है, उस गैस को हमने चूने के पानी से पास किया और हमने देखा कि चूने का पानी दूधिया हो गया है। यह साबित करता है कि जो निकलने वाली गैस है, वह कार्बन डाइऑक्साइड है। गैस अभी भी थोड़ा निकल रही है, लेकिन मंद गति से निकल रही है, इसलिए जो दूधिया रंग है ऊपर की तरफ़ ज़्यादा है। थोड़ा सा इसको हम शेक करते हैं तो सारे में ये दूधिया रंग आ जाता है। आइए अब अभिक्रिया के समीकरण को समझें। इस अभिक्रिया में Sodium carbonate जमा hydrochloric Amlki से प्राप्त होता है सोडियम क्लोराइड, पानी तथा कार्बन डाइऑक्साइड। और कार्बन डाइऑक्साइड द्वारा चूने के पानी को दूधिया होना ये साबित करता है कि इस अभिक्रिया में कार्बन डाइऑक्साइड उत्पन्न हुई है। कार्बन डाइऑक्साइड और चूने के पानी की अभिक्रिया को हम इस तरह समझ सकते हैं कि चूने का पानी जिसको कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड कहते हैं, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जमा कार्बन डाइऑक्साइड उससे प्राप्त होता है कैल्शियम कार्बोनेट और पानी, जो कि एक सफ़ेद सफ़ेद अवक्षेप के रूप में कैल्शियम कार्बोनेट हमें दिखाई देता है। धातुओं के कार्बोनेट जैसे Sodium carbonate और हाइड्रोजन कार्बोनेट अम्लों के साथ इसी प्रकार की अभिक्रिया दर्शाते हैं। इसे हम सामान्य रूप से इस प्रकार लिख सकते हैं। अम्ल जमा धातु कार्बोनेट से प्राप्त होता है लवण जमा कार्बन डाइऑक्साइड जमा जल। आइए अब अम्लों और क्षारकों के बीच होने वाली अभिक्रिया को देखें। इसके लिए हम एक परख नली में जिस पे ए चिन्ह अंकित है, मापक सिलेंडर की सहायता से मापकर पाँच मिलीलीटर hydrochloric Amlki लेते हैं। इस hydrochloric Amlki को हम लिटमस पेपर की सहायता से हम इसकी कुछ बूंदें नीले लिटमस पे डाल के देखेंगे। ड्रॉपर की सहायता से हमने ये एक बूंद नीले लिटमस पत्र पर डाली तो हमने देखा कि नीला लिटमस पत्र लाल हो गया है। हमने देखा कि जो परखनली ए में हमने तनु hydrochloric Amlki लिया था, उसकी एक बूंद से ये नीला लिटमस पत्र लाल हो गया है। इससे साबित होता है कि ये अम्ल है। अब हम बी चिन्ह वाली एक दूसरी परखनली में Sodium hydroxide का पाँच मिलीलीटर सॉल्यूशन मापक सिलेंडर की सहायता से लेते हैं।
और इस विलयन को भी हम अब परखनली बी में लिए गए Sodium hydroxide के विलयन की भी हम लिटमस पत्र द्वारा जांच करते हैं कि यह क्षारीय है या नहीं। तो अभी ये देखते हैं हम कि ये लाल लिटमस पत्र नीला हो गया, अर्थात ये जो बी परखनली में हमने विलयन लिया है ये क्षारीय प्रकृति का है। हम एक परखनली में जिस पर हमने बी लेबल लगाया है, Sodium hydroxide की मापक सिलेंडर से माप करके लगभग पाँच मिलीलीटर की मात्रा ले लेते हैं। ये पाँच मिलीलीटर हमने Sodium hydroxide लिया एक मापक सिलेंडर में। इसको हम बी परखनली जिस पर बी लेवल लगा है इसमें इसमें स्थानांतरित कर देते हैं। अब हम इस परखनली में जो Sodium hydroxide का सॉल्यूशन है इसमें हम कुछ बूंदें फिनोफ्थलीन की डालेंगे, जिससे कि इसमें इसमें गुलाबी रंग आ जाएगा। फिनोफ्थलीन एक संकेतक के रूप में काम कर रहा है। अब हम इसमें ये जो हमारे पास तनु hydrochloric Amlki है, इसकी भी मात्रा हमने मापक सिलेंडर में पाँच मिलीलीटर ली है। अब हम इसको परखनली बी में डालते हैं धीरे-धीरे और इसको हिलाते रहेंगे। अभी ये रंग इसका जो गुलाबी रंग था वो गायब हो गया और कुछ दूधिया रंग आप कह सकते हैं वो आया है। इस मिश्रण की प्रकृति अब उदासीन है, क्योंकि जो फिनोफ्थलीन है वो क्षार के साथ में गुलाबी रंग दिखाता है और जब गुलाबी रंग ख़त्म हुआ है इसका मतलब जो Hydrochloric Amlki है, hydrochloric Amlki से सारा का सारा जो Sodium hydroxide है वो रिएक्ट कर गया है कि अभिक्रिया ये पूर्ण हो गई है। इसमें हमने ये देखा कि जो गुलाबी रंग का इसमें से गायब होना हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के डालने के बाद परखनली बी में जो हमने Sodium hydroxide लिया था, वो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल द्वारा पूरी तरह से उदासीन हो चुका है और अब इस मिश्रण की प्रकृति कुछ अम्लीय हो गई है। जैसा कि हमने अभी हम जांच करके देख सकते हैं कि इस परख नली में जब हम लाल लिटमस पत्र को डालते हैं तो वह उसमें कोई रंग परिवर्तन नहीं होता। इससे साबित होता है कि इसमें कोई क्षारीय प्रकृति इसकी नहीं है। लेकिन जब हम नीले लिटमस पत्र को डालते हैं तो वह थोड़ा सा लाल हो जाता है। इससे पता चलता है कि हाइड्रोक्लोरिक अम्ल ने Sodium hydroxide को पूरी तरह से उदासीन कर दिया है और अब इसमें कुछ अधिकता हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की है, अर्थात मिश्रण की प्रकृति अम्लीय है। इस प्रक्रिया में हमने देखा कि हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के द्वारा Sodium hydroxide उदासीन हो गया है। विलयन की मिश्रण की प्रकृति की जांच हमने लिटमस पत्रों द्वारा भी की और हमने पाया कि यह मिश्रण अब क्षारीय बिल्कुल नहीं रहा और इसमें थोड़ा सा अम्लीय प्रकृति आ गई है, क्योंकि हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की कुछ बूंदें अधिक डल गई हैं। अब परखनली बी को बाहर से छूकर देखते हैं। यह कुछ गर्म प्रतीत हो रही है, अर्थात इसमें होने वाली अभिक्रिया में ऊष्मा निकल रही है। अतः हम कह सकते हैं कि तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और तनु Sodium hydroxide ने एक दूसरे की अम्लीय और क्षारीय प्रकृति को उदासीन कर दिया है और उनके बीच होने वाली अभिक्रिया एक ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। इस अभिक्रिया में लवण और जल उत्पाद के रूप में बनते हैं और इस प्रकार व्यक्त किया जा सकता है। अम्ल जमा क्षार से प्राप्त होता है लवण जमा जल।